दोस्तों, क्रिकेट इस खेल को भारत देश में सब खेलों में सबसे ज्यादा पसंद किया जाता है और उसमें ipl की बात करें तो ये लीग हम सबके लिए एक भावना बन चुकी है। इस लीग के मैच के दौरान हम सब अपने अपने काम छोड़कर बस इसे ही देखते बैठते हैं और आज की इस वीडियो में हम आपको इसी लीग के टॉप 10 बैट्समैन के बारे में बताने वाले हैं जिन्होंने पूरे ipl season में सबसे ज्यादा रन स्कोर किए हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। Number 10 Gautam Gambhir. Delhi Daredevils, Kolkata Knight Riders और दिल्ली कैपिटल्स के पूर्व कप्तान गौतम गंभीर इस लिस्ट में 10वें स्थान पर हैं। गौतम गंभीर की कप्तानी में कोलकाता नाइट राइडर्स ने साल 2012 में चेन्नई को हराते हुए और 2014 में पंजाब को हराते हुए ipl चैंपियन का खिताब जीता। गौतम गंभीर ipl के सबसे सफल कप्तानों में से एक हैं। गौतम गंभीर ने ipl में अब तक खेले गए 154 मैचों की 152 इनिंग में 31.23 की एवरेज और 123.88 की बेहतरीन स्ट्राइक रेट से 4217 रन बनाए हैं। इस दौरान उनका सर्वाधिक व्यक्तिगत स्कोर नाबाद 93 रन का है। गौतम गंभीर ने ipl में अब तक 36 अर्धशतक भी लगाए हैं। इस दौरान उन्होंने 59 छक्के और 419 चौके भी लगाए हैं। नंबर 9 रॉबिन उथप्पा। इस लिस्ट में चेन्नई सुपर किंग्स में खेल रहे रॉबिन उथप्पा का नाम नौवां आता है। साल 2008 से 2021 तक Robin Uthappa Mumbai Indians, Royal Challengers Bangalore, Pune Warriors, Kolkata Knight Riders, Rajasthan Royals और इस साल चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से खेल रहे हैं। रॉबिन उथप्पा ने ipl में अब तक खेले गए 189 मैचों की 182 इनिंग्स में 27.92 की एवरेज और 129.99 की बेहतरीन स्ट्राइक रेट से 4607 रन बनाए हैं और इस दौरान उनका सर्वाधिक व्यक्तिगत स्कोर नाबाद 87 रन का है। ipl में रॉबिन उथप्पा ने अब तक 24 अर्धशतक भी लगाए हैं। इस दौरान उन्होंने 163 छक्के और 454 चौके भी लगाए हैं। Number 8 MS Dhoni. IPL के सबसे सफल कप्तान जिन्होंने चेन्नई सुपर किंग्स को साल 2010, 2011 और 2018 में ipl का खिताब जिता के दिया था। साथ ही धोनी ने चेन्नई को 2010 और 2014 में चैंपियंस लीग भी जिता के दी थी। ऐसे बेहतरीन कप्तान MS Dhoni इस लिस्ट में 8वें नंबर पर आते हैं। MS Dhoni इस लिस्ट में पहले बल्लेबाज हैं जो मिडिल ऑर्डर में खेलते हैं। धोनी ने ipl में अब तक खेले 211 मैचों की 186 इनिंग में 40.25 की एवरेज और 136.64 की बेहतरीन स्ट्राइक रेट से 4669 रन बनाए हैं। इस दौरान उनका सर्वाधिक व्यक्तिगत स्कोर नाबाद 84 रन का है। वे ipl में अब तक 23 अर्धशतक भी लगा चुके हैं। इस दौरान उन्होंने 217 छक्के और 317 चौके भी लगाए हैं। नंबर 7 chris gayle. इस लिस्ट में 7वें नंबर पर पंजाब किंग्स के धाकड़ खिलाड़ी chris gayle आते हैं। chris gayle जब रॉयल चैलेंजर बैंगलोर की टीम से खेलते थे तब उन्होंने कई सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए थे और रॉयल चैलेंजर्स से पहले गेल कोलकाता के नाइट राइडर्स के लिए भी खेल चुके हैं। chris gayle ने ipl में अब तक खेले 140 मैचों की 139 इनिंग में 40.24 की एवरेज से 149.45 की बेहतरीन स्ट्राइक रेट से 4950 रन बनाए हैं। इस दौरान उनका सर्वाधिक व्यक्तिगत स्कोर नाबाद 175 रन का है, जिन्होंने मात्र 66 गेंदों पर बनाए थे। गेल ने ipl में अब तक 6 शतक 31 अर्धशतक भी लगाए हैं। इस दौरान उन्होंने 357 छक्के और 404 चौके भी लगाए हैं।
Number 6, AB de Villiers. Royal Challenger Bangalore के विस्फोटक बल्लेबाज एबी डिविलियर्स टॉप 10 बल्लेबाज की सूची में छठे स्थान पर आते हैं। एबी ने आरसीबी के लिए virat kohli से भी कई गुना ज्यादा योगदान किया है। एबी ने आरसीबी को कई सारे मैचेस जिता के दिए हैं। डिविलियर्स ने ipl में अब तक खेले गए 176 मैचों की 162 इनिंग में 40.77 की एवरेज और 152.38 की बेहतरीन स्ट्राइक से 5056 रन बनाए हैं। इस दौरान उनका सर्वाधिक व्यक्तिगत स्कोर नाबाद 133 रन का है। उन्होंने ipl में अब तक 3 शतक और 40 अर्धशतक भी लगाए हैं। इस दौरान उन्होंने 245 छक्के और 406 चौके भी लगाए हैं। मैं इस ipl के सेकंड लीग में सिर्फ और सिर्फ 11Sixes पर ही फैंटेसी क्रिकेट खेलने वाला हूं। इसके कई रीजन है। फैंटेसी क्रिकेट के इतिहास में पहली बार 11Sixes ने 999 का सीजन पास निकाला है, जिसे लेते ही आप करोड़ों के कॉन्टेस्ट में डिस्काउंटेड प्राइस पे एंट्री ले पाओगे। लाखों के ग्रांड कॉन्टेस्ट में भी फ्री में एंट्री ले पाओगे। जी हाँ, फ्री में एंट्री, लिमिटेड पासेज है। मैंने ले लिया है, आप भी ले लो। ऐप का लिंक स्क्रीन बॉटम में और नीचे डिस्क्रिप्शन में है। अगला रीजन ये है कि इस पर आपको 2000 का साइन अप बोनस मिलेगा। तीसरा रीजन 11Sixes पे खेलने का ये है कि इस पर डेली 20 करोड़ तक के कैश प्राइज आप जीत सकते हो। जी हाँ, ये सच है। इससे अच्छा मौका आपको कभी नहीं मिलेगा करोड़पति बनने का। 11Sixes पर ipl खेलो और डेली विनिंग्स के मजे लो। चौथा रीजन भी आपको बता ही देता हूँ। तो इस बार मैं भी 11Sixes पर ipl खेलने वाला हूँ, क्योंकि 11Sixes पर फर्स्ट डिपॉजिट पर 100% कैश बोनस आपको मिलेगा। तो देर किस बात की, जल्दी से 11Sixes पर जाके टीम बनाओ और इस ipl में करोड़पति बनने का मौका पाओ। Number 5, David Warner. Sunriser Hyderabad के पूर्व कप्तान और टीम के सबसे महत्वपूर्ण बल्लेबाज डेविड वार्नर इस लिस्ट में 5वें नंबर पे आते हैं। डेविड वार्नर ने ipl में अब तक खेले गए 148 मैचों की 148 इनिंग में 42.22 की एवरेज और 140.13 की बेहतरीन स्ट्राइक रेट से 5447 रन बनाए हैं और इस दौरान उनका सर्वाधिक व्यक्तिगत स्कोर नाबाद 126 रन का है। उन्होंने ipl में अब तक 4 शतक और 50 अर्धशतक भी लगाए हैं। इस दौरान उन्होंने 201 छक्के और 525 चौके लगाए हैं। Number 4, rohit sharma. Top 10 बल्लेबाजों की लिस्ट में चौथे नंबर पर mumbai indians के कप्तान rohit sharma का नाम है। रोहित भी ipl के सबसे सफल कप्तानों में से एक हैं। रोहित ने mumbai indians को साल 2013, साल 2015, 17, 19, 20 को ipl का चैंपियंस बना दिया। रोहित ने ipl में अब तक खेले 207 मैचों की 202 इनिंग में 31.49 की एवरेज और 130.50 की बेहतर स्ट्राइक रेट से 5480 रन बनाए हैं। इस दौरान उनका सर्वाधिक व्यक्तिगत स्कोर नाबाद 109 रन का है। रोहित ipl में अब तक एक शतक और 40 अर्धशतक भी लगा चुके हैं। इस दौरान उन्होंने 224 छक्के और 476 चौके भी लगाए हैं। Number 3, Suresh Raina. IPL tournament में टॉप रन स्कोरर की बात की जाए तो कई साल इसमें सबसे पहला नाम सीएसके के खिलाड़ी सुरेश रैना का आता था। सुरेश रैना ने 2020 का सीजन पूरा मिस किया था, जिसके कारण उनका टॉप रन स्कोर की रैंकिंग नीचे गिर गई। सुरेश रैना ने साल 2008 से आज तक चेन्नई सुपर किंग्स को कई सारे मैचेस जिता के दिए हैं और चेन्नई के लिए बैटिंग की तरफ से सबसे ज्यादा योगदान देने वाले खिलाड़ी भी वही हैं। सुरेश रैना ने ipl में अब तक खेले गए 200 मैचों की 195 इनिंग में 33.07 की एवरेज और 136.89 की बेहतरीन स्ट्राइक रेट से 5491 रन बनाए। इस दौरान उनका सर्वाधिक व्यक्तिगत स्कोर नाबाद 100 रन का है।
रैना ने ipl में अब तक एक शतक और 39 अर्धशतक लगाए हैं। इस दौरान उनके बल्ले से 202 छक्के और 502 चौके देखने को मिले हैं। नंबर 2 शिखर धवन। दिल्ली कैपिटल्स के खिलाड़ी शिखर धवन इस लिस्ट में दूसरे स्थान पर काबिज हैं। शिखर ने पिछले कुछ सालों में ipl में काफी जबरदस्त प्रदर्शन किया है। इसकी वजह से वे इस लिस्ट में दूसरे नंबर पे हैं। शिखर ने आज तक Deccan Charger, Delhi Daredevils, Mumbai Indians, Sunrisers Hyderabad और अब दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से खेल रहे हैं। धवन ने ipl में अब तक खेले गए 184 मैचों की 183 इनिंग में 35.29 की एवरेज और 127.35 की बेहतरीन स्ट्राइक रेट से 5577 रन बनाए हैं। इस दौरान उनका सर्वाधिक व्यक्तिगत स्कोर 106 रन का है। धवन ने ipl में अब तक 2 शतक और 44 अर्धशतक भी लगाए हैं। इस दौरान उन्होंने 116 छक्के और 634 चौके लगाए हैं। Number 1 Virat Kohli. Royal Challengers Bangalore के कप्तान virat kohli का नाम ipl के टॉप 10 बल्लेबाजों की सूची में नंबर 1 पर आता है। बाकी इंटरनेशनल क्रिकेट फॉर्मेट में अपने जनरेशन के टॉप में आने के साथ साथ विराट ने इस लिस्ट में भी अपना नाम पहले स्थान पर रखा है। विराट अब तक आरसीबी को ipl का खिताब तो नहीं दिला पाए हैं, लेकिन उन्होंने आरसीबी को कई सारे मैचेस में जीत दिलाई है। विराट ने ipl में अब तक खेले गए 199 मैचों की 191 पारी में 37.97 की एवरेज और 130.41 की बेहतरीन स्ट्राइक रेट से 6076 रन बनाए हैं। इस दौरान उनका सर्वाधिक व्यक्तिगत स्कोर 113 रन का है। virat kohli ने ipl में अब तक 5 शतक और 40 अर्धशतक भी लगाए हैं। इस दौरान उन्होंने 205 छक्के और 524 चौके लगाए हैं। तो दोस्तों, इसी के साथ आज की हमारी ये वीडियो खत्म होती है और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ ही साथ शेयर भी जरूर करना और आगे भी ऐसी कमाल की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर दबा देना और यूट्यूब के अलावा आप हमारे साथ Facebook और इंस्टाग्राम पर भी जरूर जुड़ना, जिसके लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे।